कि कं रास्तान का भौ गलिक वर्गीगर्ण है न अपनी दो किये था एक तो किया था अरावली का और एक था पस्चिम का मरुस्तल अब तीसरा पार्ट है पूरवी मैदान है नहीं हाँ दुद्ह। पूर्वी मैदान देखो ये अरावली है ये मरूपर्देश है ये क्या है मरूपर्देश है और ये अरावली का भाग है यहाँ पर ये वाला इस्सा ये इस्सा मूल रूप से मैदान है ये क्या है मैदान है पूर्वी मैदान ये इस पूर्व मैदान का जो विस्तार है वो यहाँ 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 पर भी है थोड़ा बहुत पूर्व किसका अरावली के पूर्व की बात कर रहे हैं किसके पूर्व की बात कर रहे हैं अरावली के वैसे तो ये दक्षिन में आ रहा हैं दक्षि पूरुप किसका अरावली का पूरुप यहां पर एक हाडोती का भी कुछ मैदान आता हाडोती के पठारी भाग के बीच में मैदान है वो भी पूरी मैदान में आता है तो यहां यह पूरी मैदान है दक्षने पूरी पठारी परदेश यह आएगा यहां आएगा यह दक्षने पूरी पठारी परदेश यह पठारी परदेश यह मैदान है एक किया आपने पर दूसा यह तीसा और यह चोथा यह चार पार्ट है हाँ, वह sequence उससे कोई फरकनी पड़ेगा, मैंने कौन सा sequence करवाया, वह कोई फरकनी पड़ेगा, वैसे कोई मतलब नहीं, पड़ो, hand बढ़ दो, पूर्वी मैदान पूर्वी मैदान पहले देखो, इसका इस्थित्य कहा पर है, कहा इस्थित्या है, यह गंगयमना नहीं गंगा युम्ना नहीं ये अरावली के पूरब में इस्तित इतना है उत्तर है उसका एड्रस यही है कि पूरी मैदान कहा है अरावली के पूरब में इस्तित है तो इसको लिखो अरावली के पूरब में नदियों के आसपास इस्तित हैं किसके नदियों के पास है ये तो देखो यहां एक नदी है जिसका नाम है चंबल नदी यहां एक नदी है जिसका नाम है बनास नदी ये काली सिंध है ये पारवती है ये यहां पर आहू नदी है ये यहां पर परवन नदी है और ये निवाज है इसके अलावा यहां पर बामनी है ये कुराल है ये चाकन है और ये बनास का भी योगदान नाव है यहाँ एक नदी आएगी जिसका नाम है बान गंगा नदी वैसे अपर नदियां करेंगे उस समय इसको डिटेल करेंगे हाँ और लिखो देखो चंबल बनास और उनकी साहिक नदियों के द्वारा निर्मित मैदान है ये इसका क्या हुआ विश्तार हुआ अब अगर जिला पूछ ले कि किस किस जिले में मैदान फैला हुआ है तो बहुत सारी जिले आ जाएंगे लगबग ये सारे जो पूर्वी मैदान ये पूरू की जिले हैं यानि अलवर, बरतपूर, दौलपूर, करोली, दोसा, टॉंग, जैपूर, अजमेर, बुंदी, कोटा, जालावार, भीलवाड़ा, चितोरगर, परताबगर, डुंगरपूर, बांसवाड़ा तक यहां से लेकर के यहां तक मैने नाम बोले हैं इस सारे लेकिन मुखुरूपसर किसमें फ्यला हुआ हैं जहां जहां ऐसा जिला जहां पर अदिकांस मैदान है तो व Dorothy रूप सरे किसमीς फ्यला हुआ हैं अलवर में लिखो मैदान का मुख्य विस्तार वाले जिले या जिले लिख लो हाँ जिलेवार विस्तार लिख लो जिलेवार विस्तार लिख लो अलवर बरत्पूर, बरत्पूर, दोलपूर, करोली, अलवर बरतपूर, द्वालपूर, करोली, अभी बताते हैं ये अलवर ये बरतपूर ये दौलपूर ठीक है ये जैपूर ये दोसा ये करो ली हाँ दौलपूर के ये स्वाई मादपूर ये दोसा ये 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 दोसा हैं करोली है करोली का कॉर्णर है वह दौलपूर गुसा हुआ है समझ गए ये टौक है मैं जो बता रहा हूँ उनी जीलों को लिखो करोली दौलपूर दोसा जैपूर टौक गुंदी बीलवाड़ा बस इतनी जीले लिखना है वैसे आगे बढ़ेंगे तो मैं बासवाड़ा में भी मैदान बताऊंगा लिखना है स्वाई मादपूर लिखना है स्वाई मादपूर समझ गए ये अब मैदान जालावाड में भी है मैदान बारा में भी है ऐसा कोई हो सकता है कि किसी जीले में मैदान ही नहीं हो हो सकता है ऐसा जैसे अरावली में इस्तित लिकिन मैदान तो हो गई थोड़ा बहुत हो गई जैसे राजसमन मैदान बहुत कम है सबसे कम मैदान किस में है राजसमन में है राजसमन में खराब भूमी यानि क्रिशी अनुप्योगी भूमी ज्यादा है यानि पहाड़ी भूमी है पठारी भूमी है हां मेयदान है इसका मुलकरég है मैदा नहीं है सपाड मैदान दीखेगा , जब तक आँक की नजर जाए तब तक सपाड मैदान देंखेगा आपको कुई यूद पहाड़ नहीं है , पहाड़ आती ही। पहाड़ hon गया , पठार आती है पठार जार दो सो दो सो तीन लाख वर्ग किलो मेटर हैं इस छेत्रफल का मरुस्तल कितना है एक सट पॉइंट ग्यारा परतिसद ए इस ड़ुपמरुंसतल का रास्तान के कुल्चहत्रफल का एक सट पॉइंट ग्यारा परतिसाद वापस लिखो, वापस लिखो, हाँ, वापस लिखो, मैं कुछ compare करके बता रहा हूँ, रास्तान के कुल्च हैत्रफल का 61.11% मरुस्तल हैं, 61.11%, यहां कहीं कहीं, 60 भी लिखा होगा, 61.11% क्या हैं, मरुस्तल हैं, ठीक है, 23% भाग पर पूर्वी मैदान हैं, यहांनि जो पूरु का मैदान हैं, वो कितने भाग पर हैं, जो अपन कर रहे हैं, वो 23% भाग पर हैं, कितना हैं, 23% भाग पर पर, अब जो मरुस्तल है मरुस्तल है मरुस्तल में रास्तान की 60% जनसेंग के रहती है 60% भाग पर 40% जनसेंग के रहती है ठीक है? आई बास समझ में रास्तान का जो एरिया है ये वाला इसमें इसमें किते लोग रहते हैं? क्या दिखते हैं इसको? रास्तान जो मरुष्टल जापन बैठे हैं वहां रास्तान के 40 लोग रेते हैं 100 में से संभाई 40% लोग रेते हैं और भूबा कितना है 60% भूबा कितना है 60% और यह जो पूरी मैदान है यह यह रास्तान के 26 भूबा कितना परतिसात है लगबग 23 परतिसात है और यहां कितने लोग रेते हैं 49 परतिसात लोग रेते हैं यह पुछली जंडगर्णा के अनुसार है 2011 की जंडगर्णा के अनुसार है अब नई जंडगर्णा संभावी थे और ऐसी भी सूचना है मेरे पास कि अब जंगन्ना नहीं होगी साइद जंगन्ना न हो क्योंकि जो डाटा आने थे वो आ गये हैं कोविड वेक्षिनेशन की वज़े से लगबग डाटा आ चुके हैं तो साइद न हो बागी जो नवजात बच्चों की हैं वो डाटा रोज आई रहे हैं तो ये आगी बाद समझ में 23 परतिसत हैं 6 तरफल का और जो लोग कित्ते रह रहे हैं 49 परतिसत रह रहे हैं समझ गए विशेष्टा हैं विशेष्टा हैं अब मरुष्टल की विशेष्टा है लिखनी है अपने को देखो विशेष्टा हैं लिखनी है किस की विशेष्टा हैं कर रहे हैं अपन पूरवी मैदान की विशेष्टा हैं कर रहे हैं पूरवी मैदान की विशेष्टा हैं कर रहे हैं पूरी मैदान की विशेष्टा में देखो इस्तिव अगरे आपने कर लिए इसमें दो, जैसे आपने किया था, जो मरुस्तल है, वो 33 सागर का भाग था. किया था अपने, मैंने साहसाइज भी बताया था, कि ये जो मैदान हैं, ये भी कभी 33 सागर का भाग रहा हुआ है. और अबी वर्तमान में ये किसका है? गंगा यमना के मैदान का अंग है ये दो पॉंट लिखो पैल लिखो एतियासिक द्रस्टी से या पुरातात्विक द्रस्टी से पुरातात्विक काल की द्रस्टी से या इसको ऐसा है भूगर्बिक काल की द्रस्टी से ये मैदान टैथिस सागर का अंग रहा है किसका अंग रहा है किसका अंग रहा है तैथिस सागर का अंग रहा है ध्यान रहें इसको और वर्तमान में किसका भाग है वर्तमान में ये गंगा युमना के मैदान का अंग है ये यहां से गंगा नदी निकलती है और इसके पास से यहां से यमुना नदी निकलती है इलाबाद के पास यह यमुना है वो गंगा में जाकर मिल जाती है तो यह वाला हिसा यहां से जितना भी बारिस अब मैदान का भाग कैसे हुआ यह भाग कैसे हुआ यहां क्योंकि राजिस्तान के इस छेत्र में इस एरिया को छोड़ दो इतना इतना एरिया को छोड़ दो और इस एरिये को छोड़ दो तो यहां जो भी बारिश होती है जो भी नदिया बहती है वो नदी जाकर किस में गिर रही है यमुना में गिर रही है तो इन नदियों का मैदान और रास्तान का पूरी मैदान है वो आपस में मिला हुआ है इसलिए इसको क्या कहते है गंगा युमना के मैदान का अंग कहते है सीधा प्रशना आएगा कि रास्तान का कौन सा भाग विस्तार की द्रश्टी से गंगा युमना के मैदान का अंग है विस्तारी तो है ये इसका फैला हुआ भाग है पहला हुआ भाग, यह थोड़ी लेंग्वेजी है और कुछ नहीं है, उत्तर वही आना है गंगा युम्ना के मैदान का, जब भी मैदान की बात आए, रास्तान गंगा युम्ना के मैदान का भाग है, इधर बात आए, तो सतलज के मैदान का भाग है, सतलज, इधर उपर प्रक्नित आएं तो ये सक्तलज के मैदान का पहादा गंगर का मैदान ये सक्तलज का हिस्सा आ जाता है तो ये इसकी भूगर्विक त्रश्टी से इसका काल हुआ दूसरा लिखो अब देखो इसके उत्तर में गंगा का मैदान है या यमना का मैदान के दो या गंगा यमना का मैदान के दो उत्तर पूरब में ये उत्तर पूरब है ने इसका इस मैदान का ये उत्तर पूरब है या नहीं है है बस थोड़ा बज alerts न लुग हरुए और ये क्या है दक्षिण पूरब है ये क्या है दक्षिण परस्टी में जाना किसके आती है यमुना के मैदान के आती है ना और दक्षिन में दक्षिपूर में क्या आता है यहां एक पठार है जिसका नाम है विंद्यन का पठार क्या है विंद्यन का पठार यह यहां पर और यह यहां पर क्या है यह वाला यह हाडोती का पठार है हाडोती का पठार है यमना नदी आगे जाके इलाबाद में गंगा में मिलती है गंगा में मिलती है आगे संगे दूसर पॉंट लिखो विशेशताओं में इस मैदान के उत्र पूर्वी सीमा पर इस मैदान के उत्री पूर्वी सीमा पर उत्री पूर्वी सीमा पर यमुना का मैदान इस्तित है यह ऐसा भी कह सकते हैं कि गंगा यमुना का मैदान इस्तित है और दक्षिन पूरव में विंद्याचल का पठार इस्तिते हैं आडोती का पठार इस्तिते समझ गए इस मैदान में जलोड मिट्टी पाई जाती है या इसको काप मिट्टी पी कहते हैं इसी को कच्छारी भी कहते हैं इसी को दौमट भी कहते हैं इस मैदान में या यह मैदान काप कच्छारी अबली करके लिखते रहे ना दौमट काप कच्छारी दौमट जलोड मिट्टि यां पाई जाती हैं मिट्टी पाई जाती हैं यह एक मिट्टी के अलग अलग नाम हैं तो मिट्टी पाई जाती हैं काप कह दो जलोड कह दो दौमट कह दो कच्छारी कह दो एकी बात यानि यह वो वाला हिस्सा है यह वाला हिस्सा है यहाँ पर कौन से मिट्टी पाई जाती है जलोड जलोड मिट्टी है दुनिया की सबसे उपजाव मिट्टी मानी जाती है दुनिया की सबसे उपजव मिट्टी है जलोड मिट्टी ठीक है इसलिए यह जो मैदान है रास्तान का सबसे उपजव मैदान है सबसे उपजव मैदान है प्रस्णा आजा एक रास्तान का सबसे उपजव मिट्टी पाई जाती है सबसे उपजव मैदान है सबसे उपजव मैदान है सबसे उप जाओ बूबाग हैं ये त्या रखना अब या फसले कौन कौन सी होती है देखो वैसे तो सारी फसले होती है या जौर भी होता है बादरी होता है तिल होता है लेकिन मुख्य रूप से इस मैदान में सर्शो सोयाबीन गैहूँ धनिया मुख्य रूप से सर्शा सोयाबीन गैहूँ गैहूँ धनिया सरवादिक होता है अब देखो सर्शो कहा सब ज़्यादा होता है अलवर बरतपूर में लिखो सर्शो अलवर बरतपूर में सर्वादिक होता है सर्शो अलवर बरतपूर में सर्वादिक होता है फिक है जार रहे धनिया कोटा बारा में सर्वादिक होता है कोटा और बारा में विसेशकर बारा में बहुत ज़्यादा होता है सोयाबीन कोटा जहलावाद में सर्वादिक होता है कोटा जहलावाद में कोटा और जहलावाद में कोटा यहनाप अब प्रस्ण आजा ये पूछा वह प्रस्ण है कि राजिस्तान में सरवादी ग्याँ उत्पादक छेत्र कौन सा है राजिस्तान में सरवादी ग्याँ उत्पादक छेत्र कौन सा है छेत्र पूछाएं जिला नहीं पूछाएं जिला आएगा तो गंगा नगर और अनुमान गड़ आएगा जिला पूछ ले तो लेकिन ये क्या पूछा है एरिया पूछा है तो पूर्वी मैदान ये पूरा ये मालपूरा करोली का मैदान है जा मैंने गोला किया है पूरी मैदान में गयहू यानि इसमें पूरा में गयहू होता है रास्तान का लगबग 60% गयहू होता है यह पर किसमें है यह रास्तान का 60% गयहू उत्पादन होता है यह इस मैदान में 60% यह मैं अर गुला किया इतना ही नहीं है इसका यह Kita यह तो मुक्षी केंदर्य यह भाग है इसका लेकिन यह कोटा मे यह या यह आजी चित्रोड़ंगर पर डुम interrupting मे बाशवादां में यह पूरा पूरी मैिदान ही है यह, यह, यह जो मुख्य रूप से हैं, यह इसको कहते हैं, मालपूरा, मालपूरा, करोली का मैदान कहते हैं, मालपूरा, करोली का मैदान, अगर करेंगे अपन वर्गी करन में आएगा यह मालपूरा, करोली का मैदान, मालपूरा, करोली का मैदान, जाग्याउं का इस मैदान का ढाल किस दिशा में है इस मैदान का ढाल किस दिशा में है ढाल ढाल किस दिशा में है पूरब की ओ रहे है इसका ढाल इधर है यह इधर है क्यों देखो इसका डाल इसिद्ध होता है अभी कि इसका डाल पूरब की और है संबल नदी यो बह रही है ठीक है दूसरी नदिया यो बह करके इधर जा रही है बनाश नदी यो जा रही है यहां से बान गंगा निकलती है और यो जा रही है तो ढाल किस दार हुआ पूरुप की और हुआ है, नोट करके लिख लें, मैदान का ढाल पूरुप की और हैं, किस दिसा की और हैं, पूरुप की और हैं ढाल, जान रखना, किस दिसा में हैं, पूरुप की और, तो ये अपनी इस मैदान की कुछ विशेष्थाएं हुई हैं, क्या हुए हैं, मैदान क ब्लावली में नावीर मेंस्तित रहें और पूरी मैदान क सब्साद करा्ण में पूरी मेदान का वर्गी करण पूर्वी मैदान का वर्गी करण पूर्वी मैदान का वर्गी करण पहले को चंबल का मैदान चंबल का मैदान नाम से इसपस्ट है चंबल का मैदान इसका मतलब चंबल और उसकी साइग नदियों के आसपास फैला हुआ है अब चंबल और उसकी साइग नदिया कौन कौन सी है चंबल और उसकी यह चंबल यह चंबल यहां से एक नदी आती है बनाश नदी यह बाद में करेंगे वैसे तो खमनोर से आती है राश समन्द में राश समन्द में खमनोर से निकलती है बनाश नदी इधर से एक नदी आती है जिसका नाम है काली सिंद यहां से आती है इसका नाम है पारवती यहां से आती है इसका नाम है आहू यहां से एक नदी निकलती है मद्धिपर्देश से परवन और यह निवाज बाकी यह यहां पर चाकन नदी है बामनी नदी है यह जालावाड है नई, नई, ऐसा नई है ये इती नदिया थोड़ी और भी है इससे ज़्यादा भी मिल जाएगी कोटा में सबसे ज़्यादा नदिया उदेपुर संभाग में सबसे ज़्यादा नदिया सब से जाद़ नदिया, कोटा में है, जिला पूच ले तो, यह बामनी नदी, मेज, यह कुराल, और यह चाकड नदिया, तो इन नदियों के आज़्पास फैले हुए मैदान को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, चमबल का मैदान, चमबल का मैदान, अब इसकी विशेशता हैं लिखो देखो यह मैदान चम्बल बनास के आसपास इस्तित है चम्बल बनास और उनकी साहिग नदियों के आसपास इस्तित है चम्बल बनास और उनकी साहिग नदियों के आसपास इस्तित है अब यह जो मैदान है इसमें मैदान भी है इसमें पठार भी है इसमें पाहडियां भी है इसमें गाटियां भी मिलेगी तो इस मैदान में बीहड सबसे ज़्यादा मिलेंगे क्या मिलेंगे बीहड सबसे ज़्यादा मिलेंगे या इन बिहड को उत्खात भूमी भी कहते है पहाडी छेतर उबड़ खाबड कंद्राओं वाला भूबाग को क्या कहते है बिहड कहते है तो एक नोट करके लिख लो चंबल नदी के आसपास बिहड सरवादिक पाई जाते है जिने उत्खात भूमी भी कहते है जिने उत्खात पहाड़ी भाग उबड़, खाबड, पहाड़ी, पठारी, भाग, या कंद्राओं वाला भू भाग, कंद्राओं, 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 गुफाओं वाला, कंद्राओं वाला भू भाग, कंद्राओं वाला भू भाग, कंद्राओं वाला भू भाग, को भी हड कहते हैं, कंद्राओं वाले भू भाग को क्या कहते हैं, भी हड कहते हैं, क्या होता है, चंबल नदी है, चंबल की साइक नदिया है, पहाडी छेतर में बैती है ये नदिया, घाटियों में बैती है, दरारों में बैती है, और आसपास जो बारिस होती है, उस बारिस से पहाडी छेतर की मिटी को बहा करके कहा ला दिया, उस नदी के अंदर गिरा दिया, अब पीछे क्या बची, नालिया बच गई, कभी देखा सपाट मेदान में बारिश होती है तो छुड़ छुड़ नालियां बन जाती है चिकनी मिट्टी है और बारिक मिट्टी तो बेह करके चली जाती है और पीछे क्या रहता है आरेज गुफाएं बनी हुई है उसको कहते हैं बीहड उसके कंद्रा कहते हैं बीहड कहते हैं उसके को उतकात भूमी कहते हैं प्रसना आजाएं कि रास्तान में कौन से नदी सर्वादिक बीहड बनाती हैं तो कौन बनाती हैं चंबल नदी सर्वादिक बीहड बनाती है चंबल नदी सर्वादिक बीहड बनाती है चंबल नदी वाद इक बीहड और बीहड कितना लंबा है यह देखो यहां से याने कोटा से यहां से लेकर के भॉलपूर्ट तो फैला हुआ है यह बीहड और इस बीहड की कुल लंबाई चारसो असी किलोमेटर के आसपास है कितने बीहड की लंबाई कितने है चार सो असी किलोमीटर है करूली तक धौलपूर तक कोटा से धौलपूर तक ये इस नदी के आसपास यहां पर कोटा से ये कोटा का हिस्सा है यहां से लेकर के ये दौलपूर है दौलपूर तक इसका लंबाई कितनी है इस बीहड की ये वाला हिस्सा चार सो असी किलोमीटर और इसका चेतरफल 50,000 27 वर किलोमीटर हैं किसका बीहड का चेतरफल कितना तो बीहड है उसका चेतरफल 50,000 27 किलोमीटर है वर किलोमेटर समझ गए? ज्यान रखना है अब बीहड कौन कौन से जिलेम पाई जाते हैं? यह प्रस्द कहीं बार पूछा हुआ है लेख लो बीहडों के विस्तार वाला जिला बीहडों के विस्तार वाला जिला हाँ बीहडों के विस्तार वाला जिला जिले यानि बिविहर कहां कहां पाई जाते हैं देखो दौलपुर इदर देखते जाओगे समझ में जादा आएगा दौलपुर करोली करोली स्वाई माधुपुर गुंदी बुंदी इबुंदी कोटा बारां अब प्रस्ति क्या आता है कि निम लिखित में से किस जिले में या किस जिला समू में बीहर सरवादिक पाई जाते हैं तो उसमें इन जिलों में से कोई 3-4 जिले होंगे लेकिन आपको उस जिले को सही करना है जिसमें कोटा भी हो और धोलपुर भी हो यह साथ होंगे जिसमें कोटा भी हो और धौलपूर भी हो उसको सही करना है कोटा हो धौलपूर हो और बीच में इन में से कोई और जिला हो यह नहीं कोटा धौलपूर के साथ पाली दे दे तो कैसे होगा? यहां भी यड़ है यह नहीं कोटा दॉलपुर हो और इन मैंसे कोई साथ में कोई एक जिला और हो कोटा दॉलपुर होना जरूरी है समझ गए ये चंबल नदी के द्वारा क्या बनाया जाते है बीहड बनाया जाते है इस चंबल नदी का जो मैदान है मिट्टी कौन से पाई जाती है अपने पहले की है वो ही मिट्टी है पूछले बना वैसे यहां पर काली मिट्टी भी पाई जाती है इस मैदान में कौन से पूरी मैदान में काली मिट्टी भी पाई जाती है लाल मिट्टी भी पाई जाती है करेंगे कहा कहा है उनको अलगलग करेंगे अपन समझ गये यह ठीक है अब यह जो चंबल नदी है चंबल नदी चितोरगड में प्रवेश करती है और धौलपूर तक राश्तान में बैती है एक नोट करके लिखना चंबल नदी चितोरगड में प्रवेश कर धौलपूर तक राश्तान में बैती है धौलपूर तक राजस्तान में बैती है अब ये नदी क्या है ये नदी कहीं पर तो सपाथ चहतर में बैती है और कहीं पर ये खड़े में बैती है खड़े मतलब गेरी खाई में बैती है तेक है और यह द्यार रखना है कि कहाँ पर एक खाई में बैती है और कहाँ पर यह मैदान में बैती है यानि यहाँ देखोगे यह रास्तान में प्रवेश करती है यहाँ से मद्धि परदेश का इस्सा है और यह रास्तान में आसे प्रिवेस करती है यहाँ पर यह जो चितोड़गड का भैस रोड़गड वाला ब्लॉक है यहाँ पर यह नदी है वो थोड़ी से सपाट मैदान में बैती है यानि जो उसकी नदी का बहाव है वो थोड़ा यूँ है समझ गया है तस्तरी नुम आए यह है कम गहरा है लेकिन जैसे यहाँ एंटर करेगी कोटा में तो फिर यह गहरी खाई में बैती है यहां से लेकर क्या करती है गहरी खाई में बैती है पानी हाथ में यह जरूरी नहीं गहरी होती है इसी परकार यह यहां कोटा से लेकर के यह कोटा कोटा वाला एरिया में यहां से यहां लगबग 100 किलोमेटर की लंबाई में यह नदी गोर्ज में बहती है गोर्ज यानि खड़े में बहती है गहराई में गोर्ज यानि खड़े को कहते हैं जहां आप हाथ नहीं डाल सकते हैं कि यह देख सकते हैं यह नदी बह रही है कहीं कहीं तो बाहर भी आप बैठ करके ना सकते हो हाथ दो सकते हो यह इस वाले यहां तक इसके बाद यहां नहीं फिर यहां ठीक है यहां आप उसके अंदर वोट वगएरा ना वगएर चलती कि यह वोटिंंग वगएरा नहीं त स्टमां रिया आदमी ठेट ऊपर है नदा उचते थैड़ तों कोटा में यह नदी साफ्य या चितोडगधा चितोडगध से ले कर हाँ, चित्तोरगड के ब्रेकिट में लिख लेना, बैंसरोडगड चित्तोरगड के ब्रेकिट में बैंसरोडगड लिख लेना हाँ, यह बैंसरोडगड वाल प्रेकिट से लेकर के कोटा की सीमा तक सो किलोमेटर लंबाई में कोटा की सीमा तक सो किलोमेटर की लंबाई में यह नदी गौर्ज में बैती हैं, खड़े में, किसे बैती हैं, खड़े में बैती हैं, गौर्ज में बैती है, द्यान रखना इसका, पूछ लेते हैं कभी अब देखो, यह एक पार्ट हुआ अपना, मैंने कहा था न, कि मैदान का वर्गी करन करेंगी, यह चंबल का, चंबल नदी का मैदान था, दूसरा लिखो, बनास नदी का मैदान, क्या लिखोगे, बनास नदी का मैदान, या बनास का मैदान, बनास का मैदान अब बनास नदी कहा का बैती है देखो अजी बताई थी मैंने बनास नदी यह यहाँ पर एक जगह है जिसका नाम है खमनोर क्या नाम है खमनोर खमनोर से निकलती है नदी यह जाती है थोड़ा से चितोड़ गड़म जाती है फिर बीलवाड़ा फिर टॉंक टॉंक से फिर स्वाई मादुपूर और आगे जागे किस में गिर गई चंबल में गिर गई ये इसका बहाव है किसका बनास नदी का बहाव है बनास नदी का बहाव है कि अब बनास बनास की कुछ साइग न दिया भी है कि इसको थोड़ा हुआ कि यह बनास कि यहां कौन से जगह हैं खमनूर बाड मेर मेर में कहा हैं यह क्या बनाया है मैंने लिखा है मैंने वहां पर यह बाड मेर मेर में खमनूर यहां है खमनूर तो लिखूंगा तो कहीं न कहीं न यह तीर बना रखा है न सोचो यह तीर बना रखा है मैंने यह यहां पर यहां पर हैं यह यहां से एक नदी निकलती जिसका नाम है बैडच यहां से एक नदी निकलती जिसका नाम है कोठरी यहां से एक नदी निकलती जिसका नाम है खारी यहां पर नदी निकलती जिसका नाम है मानसी यहां से एक नदी निखलती है जिसका नाम है मैंनल यह सारी नदिया मिलकर के बनास मैदान का निर्मान करती है बनास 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 बेडच कोठारी खारी मानसी उपबिंदी है यह डोंड यह नदिया मेल कर क्या बनाती है बनास का मैदान बनाती है बनास का मैदान बनाती है क्या बनाती है बनास का मैदान ठीक हाँ बनास नदी है वो खमनोर से निकलती है खमनोर से निकलती है कोठारी नदी है वो गास समंद में जिले याद कर लो मैं जिले आइंता से बताऊंगा नहीं याद कर लो जिले जो कोठारी नदी है वो दिवेर से निकलती है यह हाँ दिवेर से यह देखो यह बैडच नदी यह बनास नदी यह कोठारी नदी यह खारी नदी यह मानसी और यह बूड कोठारी कहां से निकलती है दिवेर से निकलती है राजसमंद में खारी नदी है यह बिजराला से निकलती है बिजराला की पाड़ियां अजमेर और राजसमंद के बीच में बिजराला की पहाड़ियों से निकलती है खारी नदी बिजराला की पहाड़ियों से निकलती है अजमेर और बिजराला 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 की पहाड़ियों से निकलती है कहां से निकली बिजराला की पहाड़ियों से निकलती है आ यहीते जरूँरे नहीं है यह एकंसे निकलते हैं ऩाज गोगुणदा से निकलती हैं उद्यपुर के गोगुंदा से निकलती है जा रखना तो ये ये जो पूरा मैदान बनता है ये पूरा मैदान यूँ वाला ये वाला इस ये पूरा क्या कहलाता है बनास का मैदान कहलाता है क्या कहलाता है बनास का मैदान अब इसकी विशेशतना लिखो देखो इस मैदान का विस्तार किस-किस जीले में है पहले जीले लिखो बनास के मैदान का विस्तार बीलवाडा, अजमेर, टौक, स्वाई माधुपुर बीलवाडा, अजमेर, टौक, स्वाई माधुपुर करो ले राजसमन्द थोड़ा थोड़ा उदे फोड़ दो आज बड़े जिले करो जहां जिसमें अधिक्तम विस्तार है इसका यह जिले है जो कैंदरी है जिले है यह देखो यह पूरा कैंदर में आ रहा है स्वाही मादुपुर आ रहा है अज मेर्प काईश साधिकांस आ रहा है भीलवाड़ा पूरा आ गया राजसमन्द आया अब यह थोड़ थोड़ जचित्तोड भी आ रहा है थोड़ा पहुत जरूरत नहीं है जरूरत नहीं यह बड़े बड़े जिले ठीक है यह पूरी मैदान का सबसे बड़ा भाग है पूरी मैदान का नोट करके लिख लो पूरी मैदान का सबसे बड़ा भाग है यह पूरी मैदान में तो है बनास का मैदान पूरी मैदान का सबसे बड़ा भाग है इस मैदान में अधिकांस छैतर में भूरी मिट्टी पाई जाती है इस मैदान में भूरी मिट्टी अधिक पाई जाती है कौई से मिट्टी पाई जाती है भूरी मिट्टी अब देखो ये ये वो इस्सा है ये टॉक है ठीक है और ये करोली है ये क्या है करोली इस करोली और टॉक के बीच में ये वाला इस्सा है एक मैदान इस्तित है जो बनास के मैदान का ही भाग है लिए इस मैदान का नाम अलग है समझना, क्या कह रहा हूँ, टॉक और करोली के बीच का भाग, यह वाला इसा, यह वाला इसा, यहाँ एक मैदान इस्तित है, जो बनास के मैदान का भाग है, लेकिन, लेकिन, नाम उसका थोड़ा अलग है, टॉक में एक जगह हैं, जिसका नाम है, मालपुरा, टॉक में एक जगह हैं, जिसका नाम है, मालपुरा, और एक हो गया, करोली, तो इस मैदान का नाम क्या है, मालपुरा करोली का मैदान, प्रश्न क्या आया हुआ है, प्रश्न यह आया हुआ है, कि मालपुरा करोली का मैदा किसका भागे हैं बनास के मैदान का भाग है बनास का मैदान पूरी मैदान का भाग है पूरी मैदान गंगया यमना के मैदान का भाग है समझ गए लिख लो इसको माल पूर लिख लो माल पूरा करूली का मैदान मालपुरा करोली का मैदान टॉंक और करोली के बीच में फैला हुआ है किसके बीच में फैला हुआ है टॉंक और करोली के बीच में फैला हुआ है यह बनास के मैदान का ही भाग है इसका बाग है बनास के मैदान का ही भाग है समझ गए ज्यान रखना ही अब एक पार्ट रहा है इसी मैदान का जिसको कहते है माही का मैदान बनास का हो गया चंबल का हो गया और यह क्या है एड़िन डाल दो माही का मैदान पूर्वी मैदान का ही भाग है किसका भाग है पूर्वी मैदान का भाग है कौन माही का मैदान पूर्वी मैदान का ही भाग है क्या है यह वाला हिस्सा है कौन सा वाला हिस्सा यह वाला डुंगरपूर बासवाडा लिखो यह मैदान डुंगरपूर बासवाडा में फैला हुआ है डुंगरपूर बासवाडा में फैला हुआ है किसमें फैला हुआ है डुंगरपूर बासवाड़ा कौन सा माहिक का मैदान इस मैदान में लाल लोमी मिट्टी पाई जाती है लाल लोमी लाल चिकनी मिट्टी लाल लोमी मतलब लाल चिकनी मिट्टी पाई जाती है लाल लोमी या लाल चिकनी मिट्टी पाई जाती है चिकनी मिटी इस पैदान में खेती किसकी होती है कपास होता है चावल होता है अमेरिकन कपास होता है यहाँ पर अमेरिकन जिसको नर्मा कहते है चावल होता है कपास होता है अमेरिकन नर्मा होता है प्रशनाया हुआ है एक बार कि रास्तान के किन जिलों में अमेरिकन नर्मा की खेती होती है अमेरिकन नर्मा की खेती होती है किन जिलों में तो मैंने कब बताया, डुंगरपुर बास्वाड'll मैंने ये थोडिये कहा कि इस मैदान में होती है हां अब जब बात आये, जिले पूचले कि अँद्ध कि अमेरिकान नर्मा की खेति किस जिले में होती है तो गंगानगर अनुमानगर और बासवाड' डूंगरपुर नहीं नोट करके लिख लेना गंगानगर अनुमानगड और बासवाड़ा में अमेरिकन नर्मा की खेती होती है यहां देशी का पास भी होता है चावल भी होता है चावल भी कौन सा वाला बास्मत्ती चावल होता है यहां कौन चावल होता है बास्मत्ती चावल होता है जहां रखना, एक चीज़ हो और है आप, चावल हो रहा है, बास्मति, खपास हो रहा है, इस एरिया में मक्का भी अधिक होता है, मेवाड में लिख दो, इस मैदान में मक्के की खेती भी सरवादिक होती है, मक्का की खेती भी सरवादिक होती है, मक्का की खेती भी सरवादिक होती है अब राष्ता सरकारने की योजना भी चलाई है मेरा यूट्यूब का जो अब यूट्यूब का जो चैनल उसमें करेंट दे रहा हूं करेंट में एक टॉपिक दे रखा है मैंने जो weekly current आता है न weekly current को अब भी बेंट daily में current करने वाला हूँ एक दू दिन में रोज का current जो भी होगा चाहिए वो ताफ पांच मिनिट का ही होगा रास्तान का वो में रास्तान की उजनाओ का रोज का रोज दूँगा कुछ काफी लोग कह रहे हैं कि साथ में पढ़ा नहीं जाता है तो कि रोज का रोज देओ वैस मुझे यही एक रोज का रोज पढ़ाना पड़ेगा वरना मैं एक दिन में साथ दिन का एक बार में आदा गंटा पंदा भीश मिन लगते हैं इतने होता है matter तो एक योजना चला यही राष्तान की जिसका नाम है मिलेट्स प्रोजेक्ट मिलेट्स का मतलब मोटा अनाज होता है लिखो एक नोट करके लिखो मोटे अनाजों की खेती को बड़ावा देने के लिए मोटे अनाज की खेती को बड़ावा देने के लिए राष्टान सरकारे मिलट प्रोजेक्ट सुरू किया है मिलट प्रोजेक्ट सुरू किया है प्रारम किया पर से आजाए Millets Project का समन्द किसे हैं तो मोटा ना जैसे मक्का, जौर, बाजरा, रागी लेकिन मुख्य रूप से बाजरे के लिए है ये जो Millets Project है उसका मुख्य उद्धिस ये बाजरा है और फिर मक्का है बाजरा और मक्का है हाँ अपने आन नहीं होती है इतनी रागी खाना होता है आदिवासियों का भोजन है तो मुख्य रूप से जो मिलेट में आता है रास्तान में जो प्रोजेक्ट चल रहा है वो मक्का और बाजरा के लिए प्रस्चिमी रास्तान में बाजरा के लिए और पूरी रास्तान प्रसिदए यह अप利 प्रस्ण आया था मक्का उत्पादक चहत्र है मक्का उत्पादक चहत्र है तो तो मेवार्ड होगा। कौन सा होगा मेवाड समझ गए तो यह अपना एक वर्गी कर्ण कम्प्लेट हो गए यह पूर्वी मैदान इसके विश्यस्ता है पड़ी इस्तिती पड़ी और इनका विश्तार पड़ा अब एक चौथा पाड़ रहा है दक्षनी पूरी ठारी परदेश है जो यह यह वाला इस्ता होगा यह बहुत इंपोर्टेंट है ज्यादा बड़ा नहीं है एक इंपोर्टेंट ज्यादा है क्लिक है